हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो आज के दिन की बात करें दोस्तों, पहला वीडियो तो आप लोगों ने देखा ही है। एक ज़बरदस्त चर्चे का विषय यहाँ पे बनते हुए देखने को मिल चुका है कि बाजार में काफ़ी टाइम के बाद अच्छी गिरावट देखने को मिल गई। डेढ़ परसेंट के आसपास की गिरावट हमारे मेजर इंडेक्स में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, ठीक है। एंड इसके पीछे के रीज़न की भी बात करें तो वो भी हम लोग कवर यहाँ पे कर चुके हैं। जापान की अगर हम लोग बात कर ले, चाइना की अगर हम लोग बात करें, इनके वजह से कुछ हम लोग को बदलाव होते हुए देखने को मिल चुके हैं इनके देश में। इसी चीज़ का प्रेशर हमारे बाजार के ऊपर भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आते हुए देखने को मिल चुका है। एंड अगेन कह रहा हूँ, सिर्फ ये प्रेशर कोई हमारे मार्केट के ऊपर नहीं, ग्लोबल मार्केट के ऊपर भी कुछ डायरेक्ट इनडायरेक्टली इंपैक्ट देखने को यहाँ पे मिल चुका है। एंड खास करके अगर हम लोग बात करें, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, जापान की न्यूज़ तो चलो ठीक है, बट चाइना और हमारी अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, तो एक दूसरे के साथ हम बहुत बड़े हायर लेवल के कॉम्पिटिटर्स हैं, ठीक है। तो ये बात आप लोगों को यहाँ पे समझनी है। मतलब आप सभी लोगों को पता है कि चाइना तो मैन्युफैक्चरिंग हब है, ठीक है, बट जो 2019 में हम लोग को 2019, 2020 में जो हम लोग को देखने को मिल गया, कोविड एंड लॉकडाउन जो देखने को मिल गया, ठीक है, उसके बाद काफ़ी सारे कंट्रीज़ ने डिसीजन ले लिया कि भाई सिर्फ हम हमारा अगर बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग हब सस्ता पड़ता है इसीलिए सिर्फ चाइना में रखेंगे तो काफ़ी दिक्कत यहाँ पे हो जाएगी। एंड उसके बाद आपको पता ही है कौन सी पॉलिसी क्रिएट हो गई, yes, C plus one. C plus one बोले तो चाइना प्लस वन, कि चाइना के साथ साथ चाइना में तो रखेंगे बिजनेस को, बट कोई और कंट्री भी चाहिए भाई, ठीक है। एंड ऐसी एक कंट्री चाहिए कि शायद से हो सके तो चाइना के करीब ही हो सके तो बेटर पड़ जाएगा, ठीक है। और थोड़ा सा लेबर मार्केट की भी बात करें तो चाइना जितना तो सस्ता नहीं मिलेगा, बट कंपेरेटिवली थोड़ा बहुत तो सस्ता मिल गया तो चल जाएगा। और इसीलिए सबसे बड़ा विकल्प कोई था तो हमारा भारत देश ही था, ठीक है। Same almost size, labour power, man power की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, एंड चाइना के करीब भी, तो सी प्लस वन की बात करें, चाइना प्लस वन के हिसाब से सबसे ज़्यादा अगर हम लोग देखें ऑल्टरनेटिव ऑप्शन अगर कोई देख रहा था तो हमारे भारत देश में ही देख रहा था। आप देखिए ना, ये सब कुछ ड्रामा हो जाने के बाद आईफोन देख लीजिए, यहाँ पे हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिल गया। कितने सारे सेमीकंडक्टर की कंपनियाँ भी यहाँ पे हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो बेसिकली बताने का मकसद क्या है दोस्तों कि चाइना और हमारा बहुत बड़ा कॉम्पिटिशन भी इन्वेस्टमेंट लेवल पे भी, Stock Market लेवल पे भी चलते हुए देखने को यहाँ पे मिलता रहता है। एंड इसी से रिलेटेड जैसे मैंने फर्स्ट टुडे में भी आपको बता दिया कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर एफ की अगर हम लोग बात करें तो ऑब्वियसली उनको तो एक ही चीज़ से मतलब है, अच्छे रिटर्न्स, कहाँ पे अच्छा पैसा बनेगा उसी के ऊपर वो फोकस यहाँ पे रखते हैं। एंड इसी से रिलेटेड जैसे मैंने अभी आप लोगों को पहले वीडियो में भी बताया कि आज के दिन जो भी हम लोग को कुछ ड्रामा देखने को यहाँ पे मिल गया, ठीक है, चाइना के गवर्नमेंट ने जो भी पॉलिसी है यहाँ पे बदल दी, इस चीज़ के चलते चाइना का मार्केट जिस प्रकार से भागा है, सो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर को वापस चाइना का मार्केट काफ़ी अट्रैक्टिव नज़र यहाँ पे आ रहा है। तो इसीलिए हम लोग इंतजार कर रहे थे आज के दिन की बात करें तो F S D S activities का, क्योंकि इससे हमें पता चलेगा कि अगर एफ I S ने माल बेचा है तो कितना बेचा है करके, एंड दूध का दूध पानी का पानी यहाँ पे हो जाएगा। तो जिस बात का डर था कि एफ I S बहुत बड़ा माल बेचेंगे, तो वो डर हकीकत में भी तब्दील होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है कि आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, एफ I S ने साढ़े सोलह हज़ार करोड़ का माल खरीदा, बट उसके अगेंस्ट छब्बीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का माल बेच दिया, ऑलमोस्ट साढ़े छब्बीस हज़ार करोड़ का माल बेचा। कंक्लूजन निकल कर आया नौ हज़ार सात सौ नाइन्टी, ऑलमोस्ट नौ हज़ार आठ सौ करोड़ की नेट दमदार बिकवाली एफ I S की ओर से देखने को मिल गई। सो आज के दिन का डर यही था कि एफ I S ने मजबूत माल यहाँ पे बेचा होगा, ठीक है, क्योंकि सेंटीमेंट ही वही थे कि हमारा जो कॉम्पिटिटर है चाइना, वहाँ पे काफ़ी अच्छी खबरें देखने को मिल रही है, वहाँ की इकोनॉमी को बूस्ट देने के लिए सरकार ने ज़बरदस्त फैसले लिए हैं। सो माइट भी जो पैसा अभी इंडिया में आते हुए देखने को मिल रहा था फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर से, वो अभी शिफ्ट होकर चाइना भी जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है और ये डेटा उसका एक बहुत ही अच्छा प्रमाण भी हम लोग को दिखाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नो डाउट डीआईएस ने भी अपनी साइड से कोशिश की साढ़े छः हज़ार करोड़ का माल खरीदने के लिए, बट जिस प्रकार से एफआईएस ने आज के दिन बिकवाली की है, सो ये प्रूव होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है कि एकदम ही ज़बरदस्त तरीके से चाइना ने जो कमबैक करने की कोशिश की है उसका इंपैक्ट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो एफ I S आप देख सकते हैं इसके पहले भी बेचा है दो हज़ार सात सौ, नौ सौ, बारह सौ, बट लगभग लगभग दस हज़ार करोड़ के आसपास का माल बेचना ऑलमोस्ट, ठीक है, काफ़ी बड़ी बात हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो डेफिनेटली चाइना की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, इसी चीज़ की चलते चर्चा होती हुई देखने को मिला है। आपको फर्स्ट डे में जैसे आपको बताया, चाइना के जो चार बड़े इंडेक्स देख सकते हो आप, आठ परसेंट इंडेक्स भागना, एक सेकंड के लिए सोचकर देखो, अगर NIFTY फिफ्टी कभी अगर आठ परसेंट अगर ऐसा भागा तो कभी भागा है? हाँ, इसके पहले भागा है, बहुत भागा है भाई, दस परसेंट बारह परसेंट भी भागा है, ठीक है। कॉर्पोरेट tax भी कट किया था तभी कुछ सात परसेंट ऐसा कुछ तो भागा था, ठीक है। सर्किट भी लगा था, आपको याद है दो हज़ार आठ के इलेक्शन जो हम लोगों को देखने को मिले थे, ठीक है। सो इतना ज़बरदस्त हम लोगों को परफॉर्मेंस देखने को मिला है। आप देख सकते हैं चाइना के जितने भी मार्केट है, देखिए दस दस परसेंट, साढ़े दस परसेंट, ढाई परसेंट, सात परसेंट, एकदम कमाल का परफॉर्मेंस देखने को मिल चुका है। और जैसे फर्स्ट टुडे में भी आपको बताया कि चाइना का बाजार अभी बुल मार्केट, मतलब Chinese stock market enter into the bull market ऐसा बोला जा रहा है, ठीक है। एंड वो भी after the biggest surge since 2008, जैसे कि फर्स्ट में आपको बताया कि 2008 के बाद पहली बार ऐसा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है कि चाइना में इतना कमाल का कमबैक होते हुए देखने को मिला, और जो कि हमारा सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर भी है। एंड हर स्तर के ऊपर अगर हम लोग बात करें तो हमारा वो कॉम्पिटिटर देखने को मिल जाता है। सो अभी तक की कहानी से हम लोग को ये पता चला कि जो हम लोगों को फर्स्ट जो एक अंदाज़ा था कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर को अभी चाइनीज़ मार्केट काफ़ी अट्रैक्टिव लग सकता है वैल्यूएशन के हिसाब से भी, एंड चाइनीज़ इकोनॉमी तो आपको पता ही है सेकंड नंबर पे है, काफ़ी बड़ी है हमसे, ठीक है। तो उस हिसाब से वैल्यूएशन भी काफ़ी अट्रैक्टिव थे, बट गवर्नमेंट वहाँ पे अच्छा स्टिमुलस पैकेज उनको प्रोवाइड नहीं कर रही थी, ना कोई मदद कर रही थी, बट अचानक से उन्होंने मदद करना स्टार्ट कर दिया। तो अभी definitely foreign institutional investor China के ओर वापस हम लोगों को जोरों शोरों से कम बैक करते हुए देखने को आप मिल सकते हैं। अभी व्हाट नेक्स्ट, अभी हम आगे यहाँ पे क्या करें? देखिए हमारा मार्केट कोई खत्म बिथम नहीं होगा, ये मैं पहले ही आपको बता दूँ, ठीक है। अच्छी अपॉर्चुनिटी तो रहती है, हमारा खुद का भी वजूद है, हम काफ़ी अच्छा यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है। सो व्हाट नेक्स्ट में अगर हम लोग बात करें तो किस चीज़ के ऊपर हम लोगों ने फोकस रखना है, तो नो डाउट अभी चाइनीज़ गवर्नमेंट के ऊपर भी आपको फोकस यहाँ पे रखना पड़ेगा, क्योंकि आप जस्ट इमेजिन करके देख लेना कि सिर्फ उन्होंने स्टिमुलस यहाँ पे अनाउंस कर दिए, पैकेज अनाउंस कर दिए, लिक्विडिटी बाजार में छोड़ दी, ठीक है। मॉर्गेज की अगर हम लोग बात करें, घर ले रहे हो तो उससे रिलेटेड लोन सस्ता यहाँ पे कर दिया, ठीक है। देन रिजर्व रेशियोज की अगर हम लोग बात करें वो घटा दिए। तो जितना हो सके वो यहाँ पे मार्केट को भगाने के लिए एंड इकोनॉमी को स्ट्रांग बनाने के लिए फैसले यहाँ पे ले रहे हैं। तो सरकार के ऊपर अभी आपको एक नया काम यहाँ पे लग चुका है, आपको मतलब हम सभी लोगों को, कि चाइना के ऊपर भी एंड गवर्नमेंट के ऊपर भी हम लोगों को फोकस रखना पड़ेगा। वहाँ पे कभी कौन सी न्यूज़ निकल कर आ रही है, कभी उनकी मीटिंग रहेगी, वो देखना पड़ेगा, कौन सा और स्टिमुलस पैकेज वो अनाउंस करते हैं, जिसके चलते अगर बाज़ार अगर और तेज़ी में अगर आ गया तो हमारे मार्केट के लिए काफ़ी चिंताजनक बात साबित हो सकती है। बिकॉज एफ I ने आज के दिन जो दिखाया है वो ट्रेलर था कि इतना माल उन्होंने निकाला है कि वो चाइना की ओर शिफ्ट हो रहे करके। एंड अगर चाइना लगातार अगर ऐसा करने लग गया, जो कि उन्होंने बोला है हिंट में कि हम लोग अभी और, और भी स्टिमुलस पैकेज यहाँ पे अनाउंस करने वाले हैं और भी अलग-अलग मेजर्स यहाँ पे लेकर आने वाले हैं इकोनॉमी को सुधारने के लिए, तो डेफिनेटली जो पैसा हमारे मार्केट में यहाँ पे आ रहा था या फिर और भी आने वाला था, एंड रेट कट के करीब हम लोग देख रहे हैं भाई, रेट कट करीब मतलब ऑलरेडी अमेरिका में रेट कट हो चुका है, बट और भी रेट कट होने वाले हैं। सो जो पैसा है अमेरिका से निकल कर कहीं हमारे इधर कम आके चाइना की ओर अगर जाना स्टार्ट हो गया तो हम लोगों के लिए दिक्कत यहाँ पे हो सकती है। तो इस चीज़ के चलते चाइना के ऊपर अभी हम लोग को फोकस रखना यहाँ पे पड़ेगा ही पड़ेगा। देन नो डाउट जापान के ऊपर भी फोकस रखना पड़ेगा। जापान के पीछे का तो रीज़न आपको पता ही है, जो नए प्रधानमंत्री हम लोग को इशिबा अभी देखने को मिल जाएंगे कल के दिन से ही, उसके बाद वो इलेक्शन अनाउंस करेंगे, जो भी चीज़ें चलेगी। सो इनसे रिलेटेड भी जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ये रेट हाइक के फेवर में काफ़ी ज़्यादा बात करते हैं। और जापान आप सभी लोगों को पता है दुनिया में सबसे ज़्यादा फेमस एक ही चीज़ के लिए, मतलब बहुत सारी चीज़ों के लिए, बट इन्वेस्टमेंट के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, पैसों के मुकाबले अगर बात करें तो एक चीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है एंड वो है सस्ते लोन के हिसाब से। काफ़ी सस्ता लोन ये प्रोवाइड करते हैं। पहले तो नेगेटिव इंटरेस्ट रेट था, ठीक है, आपको याद होगा बुलेट ट्रेन से रिलेटेड भी फाइनेंसिंग हम लोगों ने कहाँ से उठाई है, जापान से ही उठाई है। बड़े-बड़े हमारे इधर जो दिग्गज प्रोजेक्ट जो होते हैं वो जापान के थ्रू ही हम लोग को होते हुए देखने को मिल जाते हैं। आप उनका फंडिंग देख लेना, कितना ज़बरदस्त फंडिंग जापान की ओर से हम लोग को आते हुए देखने को मिल जाती है। बट अगर इसके इंटरेस्ट अगर बढ़ने लग गए तो आगे हर किसी कंट्री की अगर हम लोग बात करें तो इसके लिए एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन क्रिएट यहाँ पे हो सकती है। तो ये एक मुद्दा है जिसके चलते हम लोग ये भी कह सकते हैं कि बैंक ऑफ जापान की जब अभी पॉलिसी होगी, अभी उसको हम लोग हल्के में नहीं ले सकते। पहले हम लोग क्या बोलते थे, अरे ठीक है पॉलिसी है ना, हम तो एफ ओ एम सी की ही बात करते थे या फिर कभी ई सी बी की बात करते थे या फिर बैंक ऑफ इंग्लैंड की बात करते थे। अभी तो बैंक ऑफ जापान के ऊपर तो खास फोकस रखना पड़ेगा, ठीक है। तो क्योंकि जिस प्रकार के प्रधानमंत्री वहाँ पे हम लोग को आते हुए देखने को मिल रहे पावर पे, रेट हाइक की चर्चा काफ़ी ज़ोरों शोरों से वहाँ पे हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो इस चीज़ के चलते इस पॉइंट को भी आप लोग नोट करके चल सकते हो। बट गोल्डन पॉइंट भूलना मत, गोल्डन पॉइंट तो भाई एक ही है, कौन? चीन। यस, चाइना की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें भाई, इसके ऊपर तो काफ़ी अच्छा फोकस रखना पड़ेगा, ये पॉइंट पता होना चाहिए। पर हाँ, ये एक बात भी सच है, काफ़ी लोगों ने कमेंट सेक्शन में भी ये बात बोली है, जो कि हम लोगों के लिए एक अच्छी भी है कि चाइना में रिकवरी तो ज़रूर यहाँ पे हो रही है, बट काफ़ी इन्वेस्टर चाइना में निवेश करने के लिए कतराते भी है, ठीक है। कतराने का अर्थ ये नहीं होता है भाई कि चाइनीज़ माल जैसा हम लोग बोलते हैं ना, वो प्लास्टिक जैसा, ऐसी चीज़ें नहीं होती भाई। उनकी इकोनॉमी कितनी बड़ी है आप देख सकते हो, ठीक है। वो सारी चीज़ें जोक सपाट चलती रहती है। बट हाँ, चाइना में सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है कि आप पैसा इन्वेस्ट ईजिली कर सकते हो, बट जब पैसा निकालने का टाइम आता है, वहाँ की सरकार कब मतलब डिसीजन चेंज कर दे और आपका पैसा अटक जाए, किसी को नहीं पता है। तो ये सबसे बड़ा रिस्क होता है चाइना में, ठीक है। ग्रोथ के चलते आप भी पैसा यहाँ पे लगा दो, उसके बाद बाजार भाग रहे हैं, आपके रिटर्न्स भी बन रहे हैं, और बाद में कुछ वो रूल्स रेगुलेशंस बदल दे, जो कि चाइना में बहुत ईजिली हो जाता है, तो आपका पैसा फंसने के भी चांसेस होते हैं, ठीक है। तो काफ़ी सारे ऐसे इन्वेस्टर भी होते हैं जो कि निवेश तो करना चाहते हैं, बट इस चाइना के गवर्नमेंट की इस पॉलिसीज़ के चलते, ड्रामे के चलते वो दूर रहते। तो ये एक अच्छी बात होती है कि हमारे इंडियन मार्केट में तो इस प्रकार का कोई नौटंकी नहीं चलता है, ठीक है। आप चाहो तो पैसा लगाओ, आप निकालना चाहते हो तो निकालो, ठीक है। तो ये चीज़ें देखने को मिल जाती है। तो एक रिलायबिलिटी हमारे मार्केट में एंड फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी अच्छी तरीके से देखने को मिल जाती है। बट येस, इस पॉइंट को भी आप ज़रूर फोकस में रख सकते हो। एंड जो लोग यहाँ पे पूछ रहे हैं, आखिरी एक जो सवाल कौन सा, सर मिडल ईस्ट से रिलेटेड क्या खबर है? अरे वो तो चलता रहेगा। जैसे मैंने कहा है ना कि क्रूड ऑयल के ऊपर ध्यान रखो। क्रूड ऑयल अगर इस प्रकार से चल रहा है ना, एकदम भड़का हुआ नहीं देखने को मिल रहा है ना, टेंशन मत लो, वो चीज़ें चलती रहेगी। मिडल ईस्ट से रिलेटेड रोज़ आपको कुछ ना कुछ ड्रामे देखने को यहाँ पे मिलते रहेंगे, ठीक है। हाँ, वहाँ पे अगर कुछ बहुत ही बड़ा डेवलपमेंट हुआ कि कुछ बहुत ही बड़ा सीरियस अटैक अगर हो गया, क्रूड का चार्ट आपको सारी चीज़ें क्लियर आउट कर देगा कि कुछ ना कुछ बहुत ही सीरियस हो रहा है करके, वरना वहाँ पे तो जिस प्रकार की चीज़ें चलती है वो आम बात यहाँ पे होती है। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे यहाँ पे मैंने कवर कर लिए हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा अभी इंपॉर्टेंट चीज़ यही रहेगा, आने वाले समय में भी हमें भी एफ I S के ऊपर फोकस रखना पड़ेगा, भाई क्या कर रहे करके। देन चाइना के ऊपर फोकस रखना पड़ेगा, वहाँ के गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ के ऊपर फोकस रखना पड़ेगा। एंड थर्ड अगर देखा गया तो बैंक ऑफ जापान के ऊपर भी फोकस रखना पड़ेगा, उनके मॉनेटरी पॉलिसी होगी उनके ऊपर भी फोकस रखना पड़ेगा। एंड अमेरिका ने तो अलग से टास्क हमेशा देके रखा हुआ ही है, उनके ऊपर भी फोकस रखना पड़ता है। वहाँ पे जो जॉबलेस क्लेम का डेटा आएगा, जीडीपी का डेटा आएगा, वहाँ के अर्निंग्स कैसे आएंगे, तो ये सारी चीज़ों को स्टडी यहाँ पे करना पड़ेगा। उस हिसाब से हम लोग को डायरेक्शन मिलेगा कि बाजार किस दिशा में जा रहा है करके। सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।